नमस्कार दोस्तों हम वीहार से मोहित कुमार बोल रहे हैं कि पुराने सीक्ष बेचने के चकड में मेरे साथ कि साट हाजर रुपया का फरोड हो गया हम आपको बता दे कि हम यूट्यूप देख रहा थे जिसमें पुराने सीक्के बेचने और खडिदने के बारे में जो है विडियो दिखाया जा रहा था उस वीडियो में हमें एक सीके देखे जो सीके मेरे दादी मा अब तक सम्हाले करें बला बला सीके है करीब बताती है मेरे दादी मा 1945 आ 1947 के हैं वो तो फिर हमने कमेंड बक्स में नंबर देखा और नंबर देखने के बाद भाईया हम कॉल किए उसको कॉल करके बोले कि भैया जो आप ने सीके और बॉला कि आ रहे हैं तुम्हारे पास इतनी किमती सीख़्े हैどう बोले कि जी इतने है तुम्हारे पास मैंना वोल दवी सीख़्े यह तुम को जो है 25 Mark 101 बैंगे तुम बहुत किमती सिख़्े यह इतने पुराने सिके तुमारे बेपस कहा से आए तो मैं बोला इसको हमको भी जाएगा और जो है तुम को वहां जाके तुम को पैसे देना और तुमको पैसे देकर चलायगा तो मैं बोला ठीक है सर तो बोला तुम इस सीके को जो है किसी को देना मत किसी को दिखाना मत बहुत किमती सीके हैं इस सीके को जो है तुमको हम पांच लाग घर पे नमांज के तौर पे भीजवा दे रहे हैं तो हम बोले कि ठीक है सर आप जैसा करें तो बोला काम करो तुम बेजने के बाद का हुआ कि हम दुबारा उसको कॉल किया और बोला कि काम किजिए आप आपकार सब कुछ आ गया है तो इक कागजी करवाई हमें जो है करनी है इसके लिए जो है आप हमें 20 सब रुपे डाल दीजिए कि तो मैं बोला कि सर आ काम किजिए आप आप जू हमें दे रहे हो 5 लाखन नमास उसी मेंसे जो है Alex कॉल कार दिया कि और उसके बाद फिर कॉल कार रहा है दो मीर बाद और देखिए अशसा नहीं हो सकता हैं हमारे कंपनी यावाद है तो फिर हम का कि बढ़ी कि 20ज रुपय है उसके एकाउट में हम टास्फर कर दीए अपने फोन एसे आपको दिखा देंगे अपने फॉन पर पी का पुरे स्टेट्मेंट तो दिखा जो है ओ भला ठीक आपके चले जाएंगे फिर पांच मिन के बाद वह फोन नहीं कि आपको पैसे चले जाएंगे पिर आधा घंडा बाद उसको कॉल कि आप पैसे डाले नहीं तो बोला कि देखिए पांच लाग पर जो है तो बड़ा एमाउंट है इसके लिए जो है आपको चाली सब रपर और भीजने होंगे शचारे आपको बहुत है घर जाएंगे और आप प्वह कर रहा है और सीके मेरा आदमी आपको आपको वहाँ पर इतनी बड़ी रकम में जो है आपको पचीस लाघ रख रुपर जो है आपका शीका भीक रहा संकोच कर रहे हो फिर मेरे मन में आया क्या करूं क्या करूं किसी समय सलाह भी नहीं लिए आपने घर परिवार से फिर जो है हम बोले यार चलो पांच लगत वाही रहा है जो है मेरे पास भीया पुरानी जो है एक गारी था उसको हम जो है बीस आरव में बेज दी और 20,000 रुपया एक अपने दोस्त जो है करजा लेकर पहिचा लेकर मतलब हम उसको यह पैसा हम टास्पर कर दिए और उसके बाद जो है फिर आदा घंटा में जो है उसका कोल आता है मेरे पास इतना भीजने के बाद मैं बोला क्या वसर आपने बोला ह बता है कि आपको जो है सेल टेक्स फारम बनवाना पड़ेगा भरवाना पड़ेगा ओजी एस्टी फार जी एस्टी बिल के लिए और सेल टेक्स का जो है फारम भड़ता है उसके लिए जो है बीस हजर रपे आप और हमें दो क्योंकि रखम बड़ी है आप फ़स जाओगे कितना मोटा रखम कहां से आपके कावन में पांच लख रपे जाएंगे तो भाईया अब हम का बताया आपको मैं बोला कि ठीक है मैं प्रयास कर रहा हूं और उसके बाद हम का बताया भाईया म मेरे पास कि भी सब्सक्राइब किया कि आप काम किजिए कि आप मिला लीजिये वी शर्पाव उसी में पांच लाक में से काट लिजिये 20 अर च्पाइब हमें डाल दोस्तों यारों सब्सक्राइब मांगा लेकिन मेरे पास फिर दुबारा 20 रपे नहीं हुए है इसलिए जो है मेने पास बाइक बेज दिय मोई दोस्तियार से लेकर जो हम ने इसको दे दिया और भीछ हिर जब दुबारामागा हो तो भाई हम से नहीं हो पाया नहीं पर चुछ curves करता हूं लेकिंद नहीं हो पाया फिर मैं उसको कॉल करके बोला रिक्वेस्ट किया कि सब्सक्राइब कि आप को तो प्लीज हमें पैसा वापस कर दीजिए या फिर आप उसी में से काट कर जो है कि हमें पांचे लाख में बोल रहे हैं आप जो है पांचे लाख में आईए दोनों सीखा दे देंगे हम उसके आगे इतना रोएं कि रिगरा है भाईया हम आपको कहा बता है मेरा पापा को कवर चल गया है कि वह बाई की बेज़ दिया है वहां घर से भी गुशा आएगा हम कि सब जूटी बात है भाईया हम फस गए भाईया आप सब से निवेदन करते हैं कि आप सब प्लीच कभी ऐसे बहकावे में ना पड़े ऐसे फ्रोड के चक्र में ना पड़े भाईया हम तो गरीब आदमी उतना कैफिसी नहीं था मेरा साथ हजर रिप्या में गवां बैठा उ हम तो बहुत दुकी है आज